हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों मैं हूं विख्यात और ये मेरा न्यू ब्लॉग है। आज भाई बारिश हो गई है, पूरी ज़मीन पूरी गीली हो गई है। ये देखिए बहुत तेज़ बारिश हुई थी ना, पूरी चीप गीली हो गई है पूरा फर्श। भाई मैं बाहर गया था घूमने और जब मैं लौट रहा था, घर आ रहा था ना, तो इतनी बारिश तेज़ होने लगी कि मैं पूरा भीग गया था, मेरी गाड़ी भी भीग गई। फिर कपड़े मैंने धुलने पे रख दिए पूरे। ये देखिए पूरी फर्श गीली हो गई भाई, ये गाड़ी भीग गई थी पूरी यहाँ से पूरी। अभी सूख रही है, फिर धूप निकलने लगी। मगर ये तो इतनी तेज़ बारिश थी, गर्मी भी बहुत थी, उमस बहुत हो रही थी। मेरे सर के बाल भी आप लोग देख सकते भीग गए, पूरे गीले हो गए रहे दोस्तों। ये अभी सर को मैंने पोंछा, थोड़ी सा मुँह हाथ धो के आया, फिर कंघी किया, भीग गए रहे पूरे बाल। और गाड़ी जब मैं चला रहा था, पानी सामने से आ रहा था, पूरी बारिश हो रही थी, तो मज़ा भी आ रहा था बाइक राइड करने में पूरा। बाइक नहीं सॉरी स्कूटी जो भी है राइड। भाई ये जो काई रहती है ना पूरी, इसके सामने अगर चप्पल से आप चल दो ना तो ये, ये पूरी स्लिप मार देगी, स्लिप मारती है। इसलिए वहाँ पे ना हमें ब्लीचिंग पाउडर डाल देते हैं हम लोग। ब्लीचिंग पाउडर पूरी साफ कर देता पूरी काई को। भाई आज पानी सींचने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, पूरे गमले भीग गए हैं, पानी भर गया गमलों में। मच्छर भी बहुत होने लगे, मच्छर भी काटेंगे। थोड़ी दूर रहूं पेड़ पौधों से। मच्छर भी गुच्छे में खूब झूमने लगे मच्छर। भाई बारिश में ना मच्छर, भाई बारिश में ना मच्छर भी खूब हो जाते हैं, काटने लगते हैं। बारिश हो गई और ठंड हो गई, अभी बारिश हुई ना तो मच्छर भी खूब हो जाएंगे। अगरबत्ती लगाना होगा, अभी हवन करूँगा मैं, पूजा पाठ करूँगा शाम को पाँच बजे, पाँच बज जाए। अभी छोटी बहन आती होगी स्कूल से। मेरे सामने देखिए दोस्तों गैलरी है, कैसे भाग रही है, दो गैलरी भाई। ले ले आजा, ले गैलरी, भागे जा रही गैलरी पूरी। चलो अंदर चलते हैं, अंदर जाके देखते हैं भैया क्या कर रहे हैं। अरे यहाँ गंजी में चाय चढ़ी है, काली मस्त अदरक वाली चाय पियेंगे। बन गई भैया चाय?
भाई बन रही है।
इसको बनाने में कितना टाइम लगता है?
सिर्फ दस पंद्रह मिनट
अरे गजब, दस पंद्रह मिनट में बन जाती है।
बन जाते हैं।
अरे गजब भाई, आप लोगों ने देखा दस पंद्रह मिनट में चाय बन के तैयार हो जाती है। अभी भैया दे रहे हैं चाय को, कप में छानेंगे, मेरे लिए गिलास में छान देना भैया, गिलास में दे रहे हैं छान के।
ये भाई बन गई मस्त चाय, अब इसको पियेंगे। अदरक वाली फायदेमंद रहती है ना सर्दी खांसी के लिए। चलो वहाँ मम्मी को भी दे देते हैं, लाइट जला लेते। मम्मी जी चाय पी लीजिए।
लीजिए आप चाय।
कैसी हालत दिख रही है। चलो भाई चाय पियेंगे, गरम बहुत है, थोड़ी सी पी के देखते हैं। अभी गरम बहुत है मगर खुशबू बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी बनी है। आह, कभी भी गले में खराश हो ना, खांसी आए तो अदरक वाली चाय पीना चाहिए। आह मजा आ रहा। तो भाई अब चाय पी लिया है मस्त, अब चलते हैं सीधे बाहर। चाय पी लिया तो बड़ा अच्छा लग रहा है गले में, नहीं तो बहुत गले में खूब कब्जा जम रहा था। अदरक वाली चाय पी लो ना तो अच्छा भी लग रहा है। चलो चलते हैं। भाई मैं अब अपना ब्लॉग यहीं एंड करता हूँ। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, लोगों से शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।